गन के बैरल को 180 डिगडी मोर कर फाइरिंग करने पर क्या होगा? क्या गोली घूंकर चलाने वाले को ही लग जाएगी या फिर बैरल को चीर कर बाहर निकल जाएगी? चलिए इस एक्सपेरिमेंट से समझते हैं जहां AR-15 राइफल को साउधानी से अपनी तरफ मोल दिया जिसके बाद राइफल को पेंड से बांध के दूर से ट्रिगर को दबाये गया और एक्सपेरिमेंट सक्सेस्फुल रहा गोली मुड के सीधे स्कोप को लगी ऐसा इसलिए क्योंकि बैरल को कर्वड से पें मोडा गया था जिससे की गोली अपनी आधी एनरजी लगा कर बैरल से बाहर निकली ऐसे ही जानकारी के लिए प्लेनेटी फैक्ट को सबस्क्राइब करें